हलो हलो फ्रेंड्स देखिए मैं बनाने जा रही हूं मेरी वेटी जो है उसने बोला है कि मुझे इडली खाना है तो इडली गा तो तो मैं वीडियो आपको नहीं दे पाऊंगी यह मेरा ब्लॉगिंग है तो यह मैं देखे यह जो है दो इस कप से दो कप मैं चाबल लूँगी यह देखिए यह दूसरा कप है इसे मैं डाल देती हूं इस चाबल को तो मैंने छोटा इसमें लिया है कंटीनर में तो यह बाड़ा जो है इसमें में डाल देती हूं तो तो अब मैं जो है दो कप चाबल दिया है इस कप से मैंने दो कप चाबल लिए है तो यह मेरा एक रेटिपी चाइनल है फ्रेंट जीनल एक आप इसमें जाकर मेरा इडली का यह देख सकते हैं तो यह मैं भीगो देती हूं अभी तो इसे मैंने भीगो दिया है तो अब मैं जो है डाल भी भीगो लेती हूँ तो ये देखे फिरें इसे मैंने एक कप डाल लिया है ये डाल भी मैं इस कप से दो कप चाबल एक कप डाल इसे भी मैं भीगो दूंगी तो अभी मैं जा रही हूं राइस बनाऊंगी राइस और आलू अंडे की सब्जी बनाऊंगी मैं तो यह आलू जो है मैंने कट करके रख लिया है तो इसे मैं धूल लेती हूं मैं धूल लेती हूं अच्छे से मैं आलू का जो है यह आलू का भूजिया बनाने जा रही थी फिर मैंने सोलता क्यों ने क्यों ने मैं आलू अंडे की सब्जी बना देती हूं तो या देखिए मैं बनाने के लिए जा रही हूं अब तो सबसे पहले मैं राइस चड़ा देती हूं राइस बनाना ज़रूरी है क्योंके बत्त क्यों अच्छ सब्जी बेखिए यह जो राइस है इसे मैं अभी दूल लेती हूं तो पानी गरम करने चछा दिया है तो प्लीज फ्रेंड हम लोग में वीडियो बहुत मुश्किल से बनाते हैं तो प्लीज आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें शेर करें आप लोग से ही रिक्वेश्ट है मेरा तो यह देखे प्रेंट इसमें मैं एक चमत नेथी दाना डाल देती हूँ क्योंकि मेथी एक चमत भी नहीं है देखे हाफ टी स्पून है मेथी तो इसे मैं उरत दाल में डाल दूंगी यह जो उरत का डाल है इसमें मैंने डाल दिया है इस इडली में अच्छा टेस्ट आता है तो अब मैं इसे बंद कर देती हूँ फ्रेंट्स नहीं कि कुछ इसमें गिर जाएगा तो यह देखे मैंने इसे बंद कर दिया है यह देखे फ्रेंट्स यह चार अंडे है इसे मैं बॉल करूंगी तो मैं तीन अंडा ही बॉल करूंगी फ्रेंट्स इसमें मैं बॉल कर लेती हूं यह देखे Simsite ऐसे में डाल कहां नाल दूहोंगी इसे मैं बॉल कर लूए भॉल है तो मैं तो यह देख़े यह दूरा है कर दो यह देखे यह प्रेंगे में अज़ता मरत यह नाल को डाल दोंगे तो ये देखे ये ये मैंने अद्रक लिया है और ये लासुन इसे मैं गूल देती हूं गूल कर में डाल दूंगी ये डालेंगे हम और देखे प्रेंट्स ये एक प्याग है इसे लिए मैं छील लेती हूं चिल कर मैं डाल दूंगी तो बहुत दिन से मैंने ब्लॉक नहीं दिया था तो मैं सोची कि मैं क्यों नहीं एक ब्लॉक छोड़ देती हूं तो ये देखिए ये मैं काटकर इस जार में रग देती हूं और इसमें मैं सारे मसाले भी डाल तो ये देखिए ये है जीरा काली मिर्च का पॉडर तो मैं थोड़ा आपको नजबी किसा दिखाए ये देखिए ये मसाला स्पून नहीं तो इसे मैं एक चम्मेच लाल मेच लेती हूं ठोड़ा और मेगदेती हूं देर चम्मच ले लेती हूं तो इससे थोड़ा स्पाइसी बनेगा और यह आधा चम्मत हल्दी पॉडर कुभी यह हल्दी बहुत अच्छा है इससे ना खलर बहुत जल्दी आ जाता है और यह देखिए यह एक टीउस्पून बन्या पॉडर वसे ही ना तो यह देखिए फ्रेंट्स मसाले जो है रेडी हो गये हैं अब मैं इसे बंद कर देती हूँ और तो यह देखिए यह एंडे जो है मैंने बॉइल कर लिया है अब मैं इसे छील लूँगी तो देखिए अंडा छीलने सभी को आता है इससे क्या दिखाना तो यह गैस मैं आन कर देती हूँ और इसमें मैं कड़ाई चड़ा देती हूँ ताकि मैं आलू फ्राइ करने के लिए डाल दूँ तो देखिए फ्रेंट्स यह यह भी मैं आलू और अंडा दोनों ही फ्राइ करूंगी तो इसमें मैंने तेल डाल दिया है आप देखिए फ्रेंट्स तेल हमारा हीट हो चुका है तो अब मैं इसमें आलू डाल देती हूँ तो आलू जो है मैं सारे नहीं दूँगी क्योंकि आलू ज्यादा लग रहा है मुझे यह मेरा रात में यूज हो जाएगा तो इसे में पानी में डाल कर रख दूँगी यह जो है अलू यह पूरा में डाल देखेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो आलू है यह अच्छे से फ्राइर हो गिया है सब्सक्राइर जो अब मैं इसे निकाल लेती हूं तो आप आप देखेंगे यह गिए अन्ड में डाल दिये हैं तो आफिक एंड जो पहुत तूसूट सगों देखेंगे इस तरह का हो गया है तो भी मैं डाल देखosure्ण देखिए तेल में जाते ही दो आधा हो गिया तो कोई बात नहीं फ्रेंट हम लोग तूटा ही खा लेंगे कोई बात में देखे यह तूट गिया है तो यह तूट गया तो इसका में तूट गया है तो इसमें मैं खोड़ा सा नमक डाल देती हूँ तो देखे फ़रेंट्स यह जो है अंड़ मैंने यह कर लिया जिसमें से एक अंड़ तूट चुका है तो मैं इसमें एक चम्मच और तेल डाल देती हूँ है इस यह देखेए इसमें एक काट कर धूल दिया है तो आप मैं इसमें डालूँ घितो बहुत ज़्यादा यह होगा इसलिए मैंने नमक डाल दिया है और इसलिए में नमक डालने से पानी निखलता है तो देखे फ्रेंट यह जो है त्याज हमारा हो गया है अब मैं इसमें मसाले डाल दूंगी यह जो मसाले मैंने पीछे से इसे में पूरे सारे सारे में डाल देखी हूं तो यह भून जाएंगे फिर मैं आपको दिखाऊंगी तो देखे फ्रेंट जब तलक हमारे अंडे हो रहे हैं तो ब्लॉगिंग का तो यह मतलब है कि एक तरफ चीजे हो रही है एक तरफ काम हो रहा है तो अब मैं अपना काम जो है बाकी कर लेती हूं तो आप देख सकते हैं प्लॉगिंग का तो यह रहा हुआ है कि अब देगा तो तेल स्कुट जाएगा तो इसमें अल्रेडी नमक है अब मैं इसे ढाक दूंगे अच्छे से ताकि तो देखें तो थोड़ा बहुत मैं नीचे अर्जेस्ट कर देती हूं थोड़ी बहुत समान को तो इसे में नीचे रख देती हूं इस तरह से कि खाने पीने की चीजे में नीचे रख दे दिया करती हूं तो फ्रेड्स देखें मैं थोड़ा इसे मैं साफ कर देती हूं तो यह सब तो फ्रेंड्स बोलने की चीजे नहीं है यह सब डेली रूटिंग काम है तो इसमें मैं पानी डाल देती हूं फ्रेंड्स तो मुझे जितना ग्रेवी लगेगा मैंने ग्रेवी के एकोर्डिंग इसमें पानी डाल दिया है आप भी उसी आपको जितना लगे उसी तरह डालिएगा तो यह देखिए यह मैंने धकन लगा दिया है ग्रेस का फ्लेम जो है वो अस्ते अस्ते आलू भी गल जाएगा और सब्जी रेडी हो जाएगी फ्रेंड्स इधर जो है हमारा राइस भी हो गया है चावल भी हो चुका है अब मैं इसे पसा लेती हूं कूकर में क्यों नहीं बनाती है तो नहीं फ्रेंड्स तो इसा देती हूं अपने वीडियो का end तो देखे friends मैं कर देती हूँ अपने वीडियो का end क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो friends मिलती हूँ मैं next वीडियो के साथ अगर वीडियो अच्छा लगा है तो like, share, subscribe करियेगा और जो नहीं friends है वो जरूर से जरूर बेलाएगा दवा लिजाएगा friends आप लोग किसे request है मेरा कि मेरा channel खोले 2 साल हो गया है friends लेकिन अभी तक कोई वीडियो नहीं कोई वीडियो नहीं कुछ मैं sorry, video तो मैं डालती हूँ वो मेरा woman lap style जो है वो वाला channel मेरा दो साल हो गया लेकिन ये channel मैंने अभी नया नया से खोला है मैंने सोचे कि क्यों नहीं मैं daily routine wise अपना दिखाऊंगी और friends देखें अगर जाने अन जाने कोई गलती हुआ तो sorry उसके लिए और आप लोग यूटूबर है आप लोग भी हमें comments करके बोले तो हम भी आपका channel subscribe करेंगे आप हमारा करिएगा तो एक दूसरे के साथ बने रहेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे तो हम लोग एक दूसरे का family बनके रहें तो मिलती हुए एक अच्छे वीडियो के साथ और मैं बताती हुए एक बाद friends मैं हमारे यहां तो तीज होता नहीं है फिर भी मैं तीज special वीडियो करूंगी मतलब सज करके मैं वीडियो करूंगी तो आप लोग इस चीज से सहमत है कि नहीं मुझे comments करके बताईएगा तो मि करती हुए नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए भाइबाइब खेयाल रखे खूस रखे खूसिया बाते तो मिलते हैं अच्छे से व्लोग के साथ तब तक के लिए भाइबाइब फ्रेंड्स